तो राजधानी देहरादून में विश्व तंबाकू निषेध दिवस के अवसर पर पूर्व राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन द्वारा दिल्ली पब्लिक स्कूल के सहयोग से तंबाकू रोकथाम और उसके दुष्प्रभावों पर जागरूकता कार्यक्रम का आयोजन किया गया। आयोजित कार्यक्रम में मौजूद छात्र छात्राओं को तंबाकू से होने वाले हानिकारक प्रभावों के बारे में जागरूक करते हुए एनएचएम की मिशन निदेशक स्वाति एस भदौरिया द्वारा छात्रों से कहा गया कि हम सभी अपने आसपास के लोगों को तंबाकू के हानिकारक प्रभावों के बारे में जागरूक करें और उन्हें इस खतरनाक आदत से मुक्ति प्राप्त करने के लिए प्रेरित करें। इसी दौरान उन्होंने बताया कि तंबाकू किसी भी मात्रा में लेने पर स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है। साथ ही तंबाकू का सेवन कई जानलेवा बीमारियों का भी कारण बनता है, जिसमें कैंसर, हृदय रोग, फेफड़ों और मस्तिष्क की बीमारियां शामिल हैं। वहीं कार्यक्रम में मौजूद छात्रों से आग्रह करते हुए मिशन निदेशक ने कहा कि बच्चों को किसी नएपन की खोज में तंबाकू को न चुनकर बल्कि तंबाकू के खिलाफ लड़ाई में अपनी भूमिका निभाने का संकल्प लेना चाहिए। कार्यक्रम के दौरान गणमान्य अतिथियों द्वारा तंबाकू रोकथाम पर आयोजित पैनल डिस्कशन में विजेता प्रतिभागियों को सम्मानित भी किया गया। डॉक्टर आदित्य सिंह, प्रभारी अधिकारी, राष्ट्रीय तंबाकू नियंत्रण कार्यक्रम एनटीसीपी द्वारा बताया गया कि राज्य के समस्त जनपदों में तंबाकू का उपयोग रोकने के लिए सिगरेट और अन्य तंबाकू उत्पाद अधिनियम 2003 को राज्य में लागू किया गया है। उन्होंने कहा कि कोटपा 2003 के उल्लंघन पर व्यक्तियों का चालान काटा जाता है और अर्थदंड की वसूली की जाती है। वहीं कार्यक्रम में स्कूल के प्रिंसिपल बीके सिंह ने छात्र छात्राओं को अवगत कराया कि तंबाकू का सेवन सेहत के लिए जानलेवा है और तंबाकू के सेवन से कई तरह की बीमारियां होने का खतरा भी बढ़ जाता है। इसके तहत ही उन्होंने बताया कि जनपद स्तर पर जिला स्तरीय समन्वय समिति और टास्क फोर्स के गठन से प्रभावी रूप से क्रियान्वयन किया जा रहा है, जिससे सार्वजनिक स्थानों और शैक्षणिक संस्थानों में धूम्रपान अब कम हो। स्कूल के वाइस प्रिंसिपल सुजाता सिंह, राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन से प्रभारी अधिकारी doctor Ajay Kumar Nagarkar, doctor Farizufar, doctor Pankaj Singh, doctor Archana Ojha, doctor Akanksha Nirala अधिकारी कर्मचारी मौजूद रहे।